अगला वाच्छाप्यूट्र विस्लेशन के बाद मुझने कि अग्रम वाच्छा कर ली थी परीचे क्या था उसका अर्थ क्या होता है तरस्ता वक्र क्या होते हैं तरस्ता वक्रों की मानेताई क्या है सिमात प्रदीश थापन के दर क्या होती है यह सारे हम पिछले वीडियो में आराम से पूरा चर्शा पर क्या आचुके हैं आज हम आपको बताएंगे कि तरस्ता वक्र की विशेश्ता क्या होती है जो हमारा अनदीमान वक्र है उनकी क्या क्या विशेश्ता है हैं और विशेश्ता के बाद में बात करेंगे कितने प्रदागिए हुसकते हैं वनका आपर सेप्ड साइस क्या हो सकता है इसके बार सब्सक्र आज लिन clone थी विशेश्टा यहारो कि विशेस्ता हैं यह हम कह सकते हैं अन्धी मार भंबर की विशेस्ता हैं क्या होती हैं I keep कि बवक्र कि अपर येना के और इसमें प्रोंक हैं तो सबसे पहला कि लेते हैं कि जो रखता वक्र 20 से दाए वोले तो उपर से नीचे या मैं गें सकते हैं ऊपर से नीचे ना, जैंघ की और रनात्मक ढाल यह होते हैं धेखे बाएं से दाएं ऊपर की ऊपर से नीचे की हो तो मैं आपको बताँ रहा हुआ कि यह किस परकार का से विशेश्था कह रही है कीसी एयूंब्स और वम लिए तो हमें एक्स ॉगव कर रहे हैं इधर H함 वे वस्तू का भोक कर रहे हैं इसके और निचे की और यहें नीचे की होगा होता है यह हमारा क्या हो गया smell स्कूल यह तो होता है लेकिन हम्हेर में उस्वेंद आलता है कि इस तरह ही क्यों होता है इस तरह का क्यों नहीं हो सकता तदस्ता वक्र जो है आपका इस तरह क्यों नहीं हो सकता और इंग और मैं आपको बताऊँगा कि तदस्ता वक्र जो है आपका इस तरह क्यों नहीं हो सकता ये इस तरह क्यों नहीं हो सकता और इंग और मैं आपको बताऊँगा कि तदस्ता वक् सब्सक्राइब कर रहे हैं यह आपकी एक्स वस्तू है यहां पर भी सुरी वाई वस्तू है इधर आपके एक्स वस्तू है यह दोनों आईसी हो देखिए यह समझ में आएधा आपको वापिस आप जाईए पिछली वीडियो में और आप देखिए तड़स्ता वक्र क्या होता है मैं आपको समझाएगा तरस्ता वक्र दो वस्तूं के उन विभीन सहिओं को का बिंदू पत होता है जिसके प्रतेक बिंदू पर वो बोगता को संतुष्टी का समान इस्तर प्राप्त होता है और उस समान इस्तर को प्राप्त करने के लिए वोगता क्या करता है यदि एक वस्तू के वोग में व्रति करता है तो दूसरे वस्तु के वोग में सदेयों का क्या करता जाएगा कमी करता जाएगा अगर वोगता एक्स वस्तु की मात्रा बढ़ाता जाता है तो आप यहाँ पर देखेगा वाई वस्तु की मात्रा है जो गटता जाएगा कि समान मात्रा बढ़ाते दूसरी वस्तु का त्याग करता जाएगा अब दूसरे वस्तु को बढ़ाने के लिए लेकिन इस इस्तिति में अगर हम एक सुस्तु को बढ़ाते हैं तो इधर वाई वस्तु को वह भी वस्तु को बढ़ा है कि हमारी जो मानेता है उनको सपुस्ट नहीं कर रह लीजओं लोनों वस्तु की मात्रा बढ़ेगी बढ़ाहे łैं लेकिन क्या औरी ची जादा संतुष्टी मिल रही है इस लिए इस प्रकाज़ करें कि प्रकार्वक्ता भातर हैं जा जी रह जो इस वस्तों की मात्रा बढाता जाता है वाई वस्तू में किसी प्रकार की कोई ग्रावट नहीं हो रही है थे यह मात्रा श्तेर है जद़की तड़स्टाउं अगर हम एक्स वस्तू की मात्रा वाद बढाते हैं तो वायवस्तू के मात्रा में कमिंदम को ती ही होती है इसलिए यह नहीं पोसीविल कि है हमारे पास में तीसरी पॉस्ट्रीटी यह घती है कि भी भाइबाक्त के पैलन या फिर यह खड़ी रेखा वाला क्यों नहीं हो सकता क्योंकि इसमें आगया है अगर आप एक वस्तु के बोग में कमीया प्रद्दी करते हो तो दूसरे वस्तु के भूग में भी उसी मात्रा म संतुस्टी के स्तरमें किसे प्रकार का परिवतन नहीं होना चाहिए तो वो इस्तिति यहां पर है अगर सपोज करो यह उस्तु की मात्रा मिन लध्द की तो य वस्तु में स्वते ही कमी हो गई आप देख सकते हैं यहां से यहां पर आजयता है यह पाई वन से यह बाइब जीरो पर आ जाता है इस तरह से गट्थी चली जाएगी मात्रहें और हमारा हिसी को ही बताता है और हम कह सकते हैं कि इस इस प्रतिष्थापन की दर जो है क्या है गट्थी हुई है कि एक वस्तु के उभोग को कमी अग्रदी करने पर दूसरे वस्तु के उभोग में अनुपात में परिवर्तन हो रहा हूँ तो हम कह सकते हैं कि जो तड़स्ता वक्र है बाएं से दाएं उपर से नीचे की ओर रिनात्म भाल वाला ही होता है मैं सोच सकता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा अगला हमारा जो विश्यस्ता कि इसको साथ कर रहा हूं अगली विश्यस्ता है कि तड़स्ता वक्र है जो रणात्म भाले तो होते ही हैं उसके साथ साथ मूल बिंदू के प्रति उन्नोतोधर होते हैं मूल बिंदू के प्रति उन्नोतोधर होते हैं मूल बिंदू के प्रति उन्नतोधर अब देखेंगा एक मैं आपको यहां पर बता रहा हूं कि एक आपका तखस्ता वकर रिये है इदर एक्स वस्तू को लिए इदर वाई बस्तू हो जाएगा और यह आपको क्या हो गया आईसी हो गया एक्स वस्तू तो रांक पक्त पहली विशेश्ता क्या दार्पर ही चाहिए यह दूसरा आपको बन जाएगा कि यह उपर से नीचे की हो रही है देखते रही है एक्स और इधर वाई इदर और यह आपका आईसी हो गया और यह तीसरा है जो अपना चाहता है कि एक्स और वह बना दिया है कि इधर वाई वस्तू को पॉब करें डायग्राम की लेवलिंग बहुत जरूरी है आप जिस भी एज़्दाम में आप इसको सब्सक्राव कर रहे हैं उसमें आप लेवलिंग जरूर कीजिए क्या क्या किस इसको दर्वंति हैं लेक मुल बिंदूugen होना चाहिए क्यों होना चाहिए इसख्या क्यों क्यों होना चाहिए इसलिए इसलीं होना चाहिए कि तरस्ता वक्र के संदर में सीमात प्रतिस्थापन की दर पढ़ते हैं तो सीमात प्रतिस्थापन की दर क्या होती है रिनात्मक होती है मतलब घड़ते हुई होती है एक वस्तु को भोग हम बढ़ाते जाते हैं तो दूसरी वस्तु की मात्रा है जो घड़ती है रिनात्मक दर से गड़ती है ना कि गड़ती हुई दर से गड़ती है या इस तरा नहीं रहती है इस्तितिम में आप देखिए गाँ आपके सामने दो बस्तों को भोग यहां x और y का है ए बिन दूपर अब सबूद करो x के बोग में क्या हो जाती है ब्रती हो जाती है X1 हो जारता है तो Y की मातरा में कमी तो हो गई Y1 हो तो गया लेकिन आप तेखेंगे X और Y में समान अनुपात में परिवर्तन वा है Δेल्टा Y है यह देल्टा X है तो इस इस्तेदी में हम क्या दिसकते हैं Δेल्टा X स्कूर्स टू डेल्टा Y मात्रा में परिवर्तन हो एकर सबस्क्त करो मात्रा में परिवर्तन हो अगर स्कूर्स करो हम X की मात्रा में कमी करते हैं या X कर दे तो यह क्या हो जाएगा Y chloride जो आप बढ़ जाएगी इस में नव न बर्द्दी हुई लिकिन दोनों में कमी और वध्दी वडद्दी है जो क्या हुआ हुए यहां पर हम कह सकते हैं MRS है जो क्या है एक के बराबर है इक्वल है मतलब दोनों में समान अनुपाद में परिवर्टन हो रहा है जब कि तदस्ता वक्ति के संदर्म हम कहते हैं सीमान पृतिष्ठापन की तर MRS Marginal Rate of Substitution क्या होनी चाहिए हम इसकी स्थितिन आता है एक हमेरे पास में यह विल्दू है और यहां पर बोगता है जो वह कर रहा है यहां इसी के संदर्म यह एक्वस्तू को बढ़ा जाता है को बढ़ा जाता है एक होस्तू का यह अपना पर पढ़ा दिया है अब लगातार जो य की मात्रा है जो बढ़ती जारी इस स्थितित million क्या है जैसे जैसे हम एक्वस्तू को बढ़ा दे Pacific का वार्या वाइकette मात्रा और जूह होती है कंप खटोती होती है तो यहां पर am Sãoa सकते हैं एक से अधीतर नहीं सकती धुन हम कह सकते हैं ठीक है दूसरी इस्तिति लाज के हमारी सामने आजाती है ग्रडदेन बन करती है कि अब देखें यह आजाता है तो इसमें जो होनी चाहिए अर्था जैसे जैसे हम यह एविंदू है हम ने यह विंदू पर यह वुष्टू का वुष्टर है हम एक्स की समान मात्रा में क्या करते हैं व्रत्ती करते जाते हैं तो आप देखेगा यहां पर आपकी व्रत्तु की जो मात्रा है लगातार घटती जा रही है तो इसका मतलब घटती रह से घट रही है मूल बिंदू के प्रती उन्नतदर होने का मतलब मूल बिंदू हमारा और यह इधर हो है यह एक सिर्दी रेखा में है यह कौन के उट्टू का ओरीजिन है यह कौन रेस्टू दा ओरीजिन है तो समझ माले होगा कि मूल बिंदू के प्रती उन्नतदर क्यों होना चाहिए इसकी करते हैं जो है कि तड़स्ता वक्र जब तड़स्ता मांचित भी बात करते हैं तो उंचा तड़स्ता वक्र जो होता है वो संतुष्टी के अधिक्तम इसकर को बताता है तड़स्ता वक्र संतुष्टी के उंचे इस्तर को बताता है अब देखेगा संतुष्टी के उंचे इस्तर को कैसे बताएगा यह हम एक तड़स्ता वक्र ले लेते हैं इस पर हमने एक तीन तड़स्ता वक्र बना लिए आईसी वन आईसी टू आईसी थ्री यह तीन तड़स्ता वक्र हो गया इधर एधर वाई हो गया सबोज कीजिए हम पहले नमर पर बात करते हैं एक्स वस्तु का वोग यहां एक्स जीरो है इधर वाई जीरो है अगर हम वाई जीरो का समान वोग रखते हैं और एक्स वस्तु के वोग में व्रद्धी कर देते हैं तो हमारी संतुस्टिक किस्तर में क्या हो जाती है ब्रग्दी ओलं तैस्ता वक्र णाओ strengtheningõसिये ंा ना तो काटते हैं और ना ही इसपर्स करते हैं इसपर्स करते हैं देखे विद्यारतियों तड़स्ता वक्र दो तड़स्ता वक्र एक दूसरे को ना काटते हैं ना इसपर्स करते हैं अभी जो मैंने बता ही आपको विशेश्टा उचा तड़स्ता वक्र संतुष्टी के उचे तिस्तर को बताता है उसी से संब्दित है इसको मैं आपको सामने दो अपस्तावकत जो आपस में दूसरे को काट रहे हैं higher उनसे पश्ट करूंगा यह X axis है Y axis है इधर X वस्तु का उभोग किया जा रहा है इधर Y वस्तु का उभोग किया जा रहा है दो तडस्ता वक्र में आपके सामने रख रहा हूं एक तडस्ता वक्र है यह IC1 है यह IC2 है i-c2, यह e बिन्दु है, देखेगा Dan, डोनों तड़स्ता वक्र में बना दिये हैं, एक दूसरे को काट रहे हैं, इसी से ही समझाऊँगा कि दोनों तड़स्ता वक्र एक दूसरे को क्यों नहीं कारते हैं और क्यों इस परस नहीं करते हैं यहां पर ले लिजे आप A बिंदू ले लिजे यह B बिंदू ले लिजे यह C है और यह D है अब आप देखेंगे कि एक तड़स्ता वक्र पर प्रतेग बिंदू संतुष्टी के समान इस तरो बताता है तो हम कह सकते हैं B is equal to E is equal to D ये तीनों बिंदू एक साथ है वही हम कह सकते हैं कि A A equals to e-bindu equals to C सभी बिंदू है जो एक दूसरे को मैंने बता दिया दोनु तरस्ता वक्र ये आई-सी टूका है और यह आई-सी वन के बिंदू है अब आप देखेंगे कि जब हम इसे पूर्व जाते हैं इसे पूर्व ए ग्रेटर देन भी है इविंदू से पूर्व इविंदू से पूर्व और उंचा तटश्ता वक्र संतुष्टी के उंचे इसतर को बताता है लास्ट वीडियो में बताया है तो यहांपर हम कह सब्कुछ देन ए अर्थात क्या कह सकते हैं IC2 ज़्यादा संतुष्टी दे रहा है कि इसको IC1 से ज़्यादा संतुष्टी देता है लेकिन हम E बिंदू के बात देखते हैं E बिंदू के पशचार बात देखियेगा C greater than D मतलब C बिंदू पर ज़्यादा संतुष्टी है बजाये D बिंदू के तो हम यहां कह सकते हैं कि IC1 है जो ज़्यादा संतुष्टी देता है IC2 से देखेगा हमने इसकी मानिता हैं थी उनमें देखा था स्पैकर मकता की मानिता जिसमें हम कहते हैं कि एक तड़स्ता वक्रिया एक समय में हम वोगता ने A सहियों को अगर ज़्यादा प्रिफरेंस दे दी B से और B को ज़्यादा दे दी C से तो हमेसा A greater than C ही रहेगा लेकिन यहाँ पर क्या है एक समय में तरस्ता वकर 2 ज़्यादा अच्छा है तो वहीं दूसरे समय में तरस्ता वकर 1 ज़्यादा अच्छा है और ना ही एक दूसरे को कभी कारते हैं हमारी अगली विश्यादा तरस्ता वकर के संदर में अगली विश्यादा है कि तरस्ता वकर किसी भी अक्ष को ना X अक्ष को ना ही Y अक्ष को दोनों में से किसी को भी इस पर्स नहीं करते हैं देखिए दो तड़स्था वक्र या कोई भी तड़स्था वक्र है वाँ पांच भी से इसता है तड़स्था वक्र तड़स्थता तड़स्थता वक्र एक दूसरे को एक सरी इसको लेख सकते हैं किसी भी अक्ष अक्ष बोले तो ब्रेकेट में ओ एक्स एंड ओ वाई को इस पर्स नहीं करते हैं इस पर्स नहीं करते हैं देखिए यदि तड़स्था वक्र मैं ले लिया यह एक्स ले लिया है इधर वाई ले लिया है इधर एक्स वस्थो ले लिया है इधर वाई वस्थो ले लिया है सपोज करो तड़स्था वक्र आपका इस परकार का है आईसी तो इस इस्तिति में वोगता केवल एक्स वस्थो का ही वोग कर रहा है जब तड़स्था वक्र क X-Ax को छोड़ा हो ये हमारा Y-Ax है O-Y और ये O-X-Ax है तो इस इस्तिति में K-1 और K-1 बोगता Y वस्तु का बोग करता है इसलिए तड़स्टा वक्र कहता है कि दो वस्तु के विभिन सहिएं योगो पर संतुस्टी मिलती है तो तड़स्टा वक्र के अनुसार बोगता है ज इसलिए दो वस्तुवे मिनिमम होनी ही चाहिए अगली जो विसेश्था है और आखिरी इसकी विसेश्था है वो है अपनी कि तड़स्ता वक्र एक दूसरे के समाना अंतर होई है कोई आफशक नहीं है तड़स्ता वक्रों का समाना अंतर होना आफशक नहीं है मतलब तमानानतर हो कोई आवशक नहीं है दो तड़सता वक्र इस प्रकार से हो सकते हैं इसको टच करेंगे ना ही इसको काटेंगे तो इस प्रकार मुख्य रूप से दो आकारों में पाए जाते हैं दो आकार कौन-कौन से हैं वो मैं आपको इसमें बताता हूँ तड़स्ता वक्रों का आकार एक तो हो सकता है तड़स्ता वक्रों होता है सीधी रेखा के रूप में सीधी रेखा के रूप में और एक होता है समकोण, समकोण ये तड़स्ता वक्र, देखेगा सीधी रेखा के रूप में कब होता है और समकोण के रूप में कब होता है, जब वस्तुए एक दूसरी की पूर्ण प्रतिस्थापक होती है, एक्स वस्तु हम यहाँ पर ले रहे हैं, इधर वाई वस्तु ले रहे हैं, जब एक्स वस्तु का वाई वस्तु से समान मात्रा में प्रतिस्थापन किया जाता है, ये एक्स से एक्स वन, एक्स जिरो से ये वाई जिरो से वाई वन, जब एक्स वस्तु की मात्रा में वस्तुएं होंगी कैसी होंगी वस्तुएं पूर्ण प्रतिस्थापन होती हैं प्रतिस्थापन पूर्ण प्रतिस्थापन वस्तुएं वस्तुएं पूर्ण प्रतिस्थापन होंगी और इस इस्तिति में marginal rate of substitution है जो IKAI के बराबर होगा IKAI के बराबर मतलब एक वस्तु का जितनी मात्रा में त्याग किया जा रहा है दूसरी वस्तु का उतनी ही मात्रा में व्रद्धी की जा रही है लेकिन यहाँ पर जब दो वस्तुएं एक दूसरी की पूरक होंगी जैसे राइट लेक का जूता और लेफ्ट लेक का जूता अगर एक पैर का जूता खो गया है फट गया है कहीं भी गया है दूसरे पैर का काम नहीं है सकता उसी प्रकार से हमारे पास कार है पेट्रोल है तब ही हम कार ड्राइव कर सकते पेट्रोल यहीं तो खार हम नहीं चला सकते हमारे बास पैने हैं इंक नहीं है तो हम नहीं कर सकते तो इसका मतलब यह जब समान अनुपात में दोरों वस्तुओं का प्रियोख किया जाए तो उस श्टिति में हम क्या कह सकते हैं कि तरस्ता वक्र जो है हमारा समकोन के रूप में पाया जाता है यह हमारे IC है जिसमें हम X वस्तु के जितने मात्राम वरद्धी करते हैं उतने ही Y वस्तु के मात्राम वरद्धी करनी पड़ती है जितना हम X वस्तु को बढ़ाएंगे उतना ही Y वस्तु को बढ़ाना पड़ता है तो यह हमारे तड़स्ता वक्र आ जाते हैं इधर हम X वस्तु को ले लेंगे इधर Y वस्तु है इस इस्तिती में जो MRS होगी Marginal Rate of Substitution होगी वो सुनने होगी क्योंकि यहां पर एक वस्तु का दूसरे वस्तु से प्रतिस्थापन नहीं किया जा रहा है इस इस्तिती में दोनों वस्तु को समान अनुपाद्म प्रियोग किया जा रहा है और ये जो होता है वो होता है पूर्ण पूरक वस्तुओं की इस्तिती में जब पूर्ण पूरक वस्तुओं की इस्तिती में ऐसा पाया जाता है क्योंकि इस इस्तिती में एक वस्तुओं का प्रथक रूप से प्रियोग में लिया जाना संभव नहीं होता है तो आज के वीडियो में हम इतना ही करेंगे, अगले वीडियो में हम इसके बाद जो बजट लाइन है, बजट रिखा हैं, और उन सभी की सर्चा करेंगे, तो आपने अगर कोई प्रॉब्लम आती है आपको इस वीडियो के बस साथ, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर क कमेंट कीजिए, आपकी समस्या का नियाकान करेंगे, नमस्क्राइब